हेलो, नमस्कार, स्वागत है आपका, आपके सादनाज किछिन में, तो आज हम बनाने वाले हैं, मसाला ओट्स, वह बहुत ही हिल्ली तरीके से, और साथ-साथ बहुत ही टेस्टी, तो बनाना शुरू करें, तो ओट्स मैं इस पैन में बनाऊंगी, और सबसे पहले मैंने इसमे साड़े टाला थोड़ा सा बट्र तो मैं यहां पर स्तमाल कर रहे हूं बट्र आप और भी हेले बनाने के लिए यहां पर बट्र की जगे, ओलिव ओलिवा इसे गे भी बना सकते हैं तो बट्र मेल्ट हो गया है, तो सब से पहली मैं इसमे डानों भी थोड़ा सजीरा, और से मिक्स कर देंगे जीरा चटक गया है और अब इसमें डालेंगे महीन कटा हुआ प्याज प्याज को हम मेडियम रखेंगे प्याज को जितना महीन काटेंगे उतना ही अच्छा होगा और अब इसमें डालेंगे हरी मिर्च तो यह आपर दो महीन कटी हुई हरी मिर्च ले रहे हूं तो आप कितना चट पटा चाहते हैं वह आप अपने कॉणिंग चैट कर सकते हैं अगर आप कम चट पटा चाहते हैं तो मिर्च की कॉंटिटी कम कर दे तो देखे प्याज इतना ही फ्राइ करेंगे इसमें हम डालेंगे थोड़ी सी हींग अच्छे टाजेशन के लिए इसे मिक्स करेंगे यहां पर मैं डाल रही हूं एक मीडियम साइज का महीन कटा हुआ टमाटर टमाटर को हम अच्छे से मैश होने तक इसको अच्छे से पकाएंगे तो देखे टमाटर अच्छे से मैश हो गया है और अब इसमें मैं डाल रही हूँ एक कटोरी फ्रोजन मटर आप मटर के साथ साथ दूसरी और अपने पसंद की सबजियां इसमें डाल सकते हैं जैसे आप इसमें डाल सकते हैं दीन स्टाल सकते हैं आप इसमें गाजर का इस्तमाल कर सकते हैं जो भी सबजी आपको पसंद ह तो आप इसमें डाल करते हैं, आप इसमें आलू का भी इस्तिमाल कर सकते हैं, और इसे अच्छे से यला देंगे, क्योंकि ये फ्रोजन मटर है तो इसे ज्यादा पूर करने के जरूरत नहीं पड़ीगी, और अब हम इसमें डालेंगे कुछ मसाले, आदी चमच करम मसाला, इनको कर देंगे, मिक्स, तो देखे सारे मसाले अच्छे से खुख हो गये हैं, और अब मैं इसमें डाल रही हूँ, एक कटोरी ओट्स, और इसे भी मिक्स कर देंगे, मिक्स करने के बाद इसमें हम पानी डालेंगे, तो यहां मैं एक कटोरी, दो कटोरी और यह तीन कटोरी, तो एक कटोरी ओट्स के लिए मैं यहां पर तीन कटोरी पानी डाल रही हूँ, आप जिस भी कटोरी के नाप का ओट्स ले, से उसी कटोरी के नाप का पानी भी डाले, अब इसमें डालेंगे हम स्वादनुसार नमक, और इसे mix कर देंगे और पांच मिनिट के लिए इसे low to medium flame पर cover कर देंगे तो पांच मिनिट हो गये हैं और मैं लेट आती हूँ तो ये देखे मसाला ओट्स बिल्कुल तयार है और अब हम ग्यास की flame का off कर देंगे तो जबी भी आप वही पुरानी तरीके से ओट्स खाकर बोर हो गए हूँ तो जटपट बनने वाली इस recipe को ज़रूर ट्राइ करें बहुत ही tasty लगती है खाने में और ओट्स तो होता ही healthy है तो इस तरीके से एक बाद ज़रूर ट्राइ करें तो अपने घर में इस recipe को ज़रूर ट्राइ करें और comments में मज़े बताएं कि आपको ये recipe कैसे लगी तो मिलते हैं अगले वीडियो में एक नई recipe के साथ Till then, take care, namaskar